तो हेलो हेलो फ्रेंड तो आज की वीडियो में मैं लेके आया हूँ सोलह चैनल का एनवीआर है CP plus कंपनी का। तो इसमें टाइमिंग डेट का इशू आ रहा था तो कस्टमर को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा था रिकॉर्डिंग देखने में बार बार टाइमिंग चेंज हो जाता है जब भी ऑन ऑफ होता है हमारा सिस्टम। तो ये सोलह चैनल का एनवीआर है, इसका मॉडल नंबर है वी टू करके इसका मॉडल नंबर आता है CP plus का। ये काफ़ी ओल्ड वाला एनवीआर है, इसकी जो बैटरी है जो सोल्डर से ही निकलेंगी। तो हमें तीन चीज़ों का बहुत ध्यान रखना है कि कनेक्टर का पहली चीज़, और दूसरी चीज़ कस्टमर के यहाँ से आने के बाद हमें क्या-क्या इसके साथ में एसेसरीज लेकर आया है। तो इसमें टू टी बी का हार्ड डिस्क लगा हुआ है डब्ल्यू डी तोशिबा का। तो इसकी बैटरी है और इसमें है अलार्म इन अलार्म आउट का बोर्ड है, एक एच डी एम आई, एक वी जी है और एक ऑडियो है। तो इस एन वी आर में आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि बैटरी कैसे चेंज किया करते हैं, तो बनिए रहिएगा इस वीडियो में। तो दोस्तों कस्टमर की एक रिक्वायरमेंट थी, इसमें बोले कि ऑडियो इन का पोर्ट काम नहीं कर रहा है, तो इसे भी हम चेक करेंगे। बट इस एन वी आर में एक सिंगल ही साटा केबल आया है, तो ये सब चीज़ों का हमें ध्यान रखना होता है कि सिंगल साटा केबल ही आया, ताकि कस्टमर अगर बोलता है कि तुम्हारे पास एन वी आर आया तो दूसरी साटा केबल निकाल लिया है, इसलिए हमें इन सब चीज़ों का पहले ही ध्यान रखना होता है। तो दोस्तों मैंने फाइनली अब इस बैटरी को निकाल दिया है, ये रिमूव हो चुकी मेरी बैटरी ओल्ड वाली जो एन वी आर में लगी हुई थी। ये मेरी न्यू बैटरी है जो तीन वोल्ट की है नॉर्मल। जब एन वी आर स्टार्ट होगा ये नॉर्मली बारह वोल्ट की बन जाती है स्टार्ट होने पर। तो इस बैटरी को अभी मैं इंस्टॉलेशन करूँगा। तो सबसे पहले ध्यान देना है कि माइनस और प्लस का पोर्ट सही है या नहीं, तो प्लस और माइनस का ध्यान देना है हमें। अब मेरी बैटरी जो है वो मैंने इंस्टॉलेशन कर दिया है, न्यू बैटरी है चिमटे वाली, जो मार्केट में ही मिल जाएंगी आपको नॉर्मल प्राइस में ही।
तो देखिए सर टाइमिंग डेट का भी प्रॉब्लम देखिए, ये टाइमिंग डेट ओल्ड वाला है, ये हमारा सोलह चैनल का एनवीआर है।
तो फाइनल मैंने एन वी आर को अपना रीस्टार्ट कर लिया था बैटरी इंस्टॉलेशन करने के बाद। तो देखिए हमारा एन वी आर जो टाइम है एकदम राइट टाइम हो गया है, टाइमिंग डेट दोनों ही। तो हमारी बैटरी इंस्टॉलेशन हो गई है CP plus के सोलह चैनल का एन वी आर.